इस बार पित्रपक्ष पर रहेगा सूरिग रहन का साया रिंग ओफ फायर के रूप में देखेगा साल का दूसरा सूरिग रहन पित्रपक्ष की लिस्ट वा सूरिग रहन की जानकारी के लिए ये वीडियो नमस्कार दोस्तों जिस तरह देवी देवताओं को प्रसंद करने के लिए अलग-लग वरत और तेवार मनाय जाते हैं। ठीक उसी तरह पित्रों को प्रसंद करने के लिए हिंदु धर में पितरपक्ष मनाय जाता है। दो अक्टूबर दिन बद्वार को हो रहा है। ये भी कहा जाता है कि पितरपक्ष के दोरान पूर्वज धर्ती पर आते हैं और अपने परिवार को आशिरवाद देते हैं। ये अवदी पितरों को स्मरण करने, उनकी पूजा और तरपन करने का होता है। इस समय शुबकारे बंद हो जाते हैं। ब्रह्म पुराण में बताया गया है कि जो भी जातक इस दोरान पितरों की आत्मा की शांती के लिए पिंडदान और शिराद करता है। उसके परिवार से पितर दोश का साया दूर रहता है और पितरों का आशिरवाद प्राप्त होता है। बता दें कि इस बार साल का दूसरा सूरिगरन इसी दोरान लगने जा रहा है। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल 2024 में पितर पक्ष की तितियों की पूरी लिस्ट और सूरिग्रेहे की विशेज जानकरी। तो इस वीडियो को अंत्य तक जरूर देखें। आए सबसे पहल में शिराद की तितियां कौन-कौन सी हैं। में शिराद की तितियां कौन सी हैं। सर्व पित्र अमावस्या 2 अक्टूबर 2024 बुद्वार। तो दोस्तों ये थी पित्रपक्ष 2024 की पूरी लिस्ट। तो चलिए आगे जानते हैं पित्रपक्ष पर सूर ग्रहन कब लगेगा। साल का दूसरा सूर ग्रहन पित्र अमावस्या पर लगने जा रहा है। यानि ये सूर ग्रहन इस साल 2 अक्टूबर यानि सर्व पित्र अमावस्या के दिन लगने जा रहा है। भारती ये समय के अनुसार सूरिग्रहन 2 अक्टूबर को रात 9 बज कर 13 मिनिट से शुरू होने वाला है इसका समापन आधी रात 3 बज कर 17 मिनिट तक रहेगा इस सूरिग्रहन की कुल अवदी 7 घंटे 4 मिनिट की होगे चूंकि ये सूरिग्रहन भारत में रात के समय लगने ज मिलती है और पित्रों का आशिरवाद प्राप्त होता है इससे जीवन में परेशानियों का अन्त होता है और सुक सम्रिधी बढ़ती है तो दोस्तों कैसी लगे आपको हमारी ये जानकारी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें कुंडिली टीवी डेस्क से प्रिया शर्मा की रिपोर्ट इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक प जरूर बताएं धन्यवाद